चलिए आज हम करते हैं क्लास सेवन्थ मैथ्स का chapter the triangle and its properties का एक्सरसाइज 6.4 का क्वेश्चन नंबर थर्ड। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से आना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन में हमसे कहा गया कि हमारे पास में एक ट्राइंगल है ABC जिसका मीडियन है AM, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास में एक ट्राइंगल है ABC, इसका मीडियन है AM, ठीक है। आपको पता ही है कि जो मीडियन होता है वो अपोजिट साइड को बाइसेक्ट करता है, इसलिए AM जो है वो BC को बाइसेक्ट करता है, इसलिए B से लेके M तक एंड C से लेके M तक इक्वल है। यहाँ पर हमने इक्वल का साइन लगाया हुआ भी है। हाँ, क्वेश्चन में हमने बताना है कि क्या AB plus BC plus CA twice of AM से बड़ा होगा या नहीं होगा। क्वेश्चन में हमने बताना है कि क्या AB plus BC plus CA twice of AM से बड़ा है या नहीं है, ये हमने क्वेश्चन में बताना है। तो चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें ट्रायंगल की एक प्रॉपर्टी का यूज करना पड़ेगा, जिसको हम यहां पर नोट डाउन कर लेते हैं। लिखते हैं the sum of the lengths of two sides of a triangle is always greater than third side. तो यहां पर हमने लिखा है एक ट्रायंगल के दो साइड्स के लेंथ का जो सम होता है वो हमेशा बड़ा होता है थर्ड साइड से। तो आपने अच्छी तरीके से याद रखना है, एक ट्रायंगल में दो साइड्स के लेंथ का जो सम होता है वो हमेशा थर्ड साइड से बड़ा होता है, ठीक है। इस बात को आपने अच्छी तरीके से याद रखना है। हम इसी प्रॉपर्टी की हेल्प से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब हम चलते हैं सबसे पहले इस फर्स्ट ट्रायंगल में जो कि है ए बी एम। तो लिखते हैं in triangle A B M. अब देखिए हम इस फर्स्ट ट्रायंगल में A B and B M को ऐड करेंगे तो इन दो साइड्स का जो सम होगा वो थर्ड साइड ए एम से बड़ा होगा, ठीक है। तो इन ट्रायंगल ए बी एम में जब हम A B and B M को ऐड करेंगे, दो sides A B and B M को ऐड करेंगे तो इन दो साइड्स का जो सम होगा वो थर्ड साइड ए एम से बड़ा होगा। एंड ये बन गया हमारा फर्स्ट इनइक्वालिटी, ठीक है। तो ये बन गया हमारा फर्स्ट इनइक्वालिटी। यहाँ पर इक्वल्स टू का साइन नहीं है, अगर इक्वल्स टू का साइन होता तो ये इक्वेशन बनता। अब यहाँ पर ग्रेटर देन का साइन है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारे पास में एक इनइक्वालिटी तैयार हो गया, ठीक है। अगर ग्रेटर देन का साइन हो या लेस देन का साइन हो तो इनइक्वालिटी तैयार होता, तो ये बन गया हमारा फर्स्ट इनइक्वालिटी, ठीक है। चलिए अब हम चलते हैं सेकंड ट्राइंगल में जो कि है ए सी एम। तो लिखते हैं इन ट्राइंगल ए सी एम।
अब देखिए इस सेकंड ट्राइंगल में हम इन दो साइड्स का सम करेंगे, यानी कि हम सी ए एंड सी एम को ऐड करेंगे तो वो थर्ड साइड AM से बड़ा होगा। तो लिखते हैं इन ट्राइंगल ए सी एम, अगर हम C A and C M, अगर हम C A and C M इन दो साइड्स का सम करेंगे तो ये थर्ड साइड AM से बड़ा होगा। हाँ, थर्ड साइड AM से बड़ा होगा। एंड ये बन गया हमारा सेकंड इनइक्वालिटी। अब हम first inequality and second inequality को ऐड करते हैं, ठीक है। तो हम फर्स्ट एंड सेकंड इनइक्वालिटी को ऐड करते हैं, ठीक है। जब हम इन दोनों इनइक्वालिटीज को ऐड करेंगे तो left hand side left hand side के साथ में ऐड होगा एंड लेफ्ट हैंड साइड में आएगा, तो लेफ्ट हैंड साइड में आएगा A B plus B M plus C A plus C M. तो दोनों लेफ्ट हैंड साइड को हमने ऐड करके यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में लिख लिया। अब हम दोनों राइट हैंड साइड को ऐड करके राइट हैंड साइड में लिखेंगे, ठीक है। तो राइट हैंड साइड में यहाँ पर भी AM है, यहाँ पर भी AM है, तो राइट हैंड साइड में आएगा AM plus AM। हाँ, दोनों राइट हैंड साइड को यहाँ पर हमने ऐड करके लिख लिया। अब देखिए इस फर्स्ट इनइक्वालिटी में भी लेफ्ट हैंड साइड बड़ा है, इस सेकंड इनइक्वालिटी में भी लेफ्ट हैंड साइड बड़ा है, यानी कि दोनों इनइक्वालिटीज में हमारे पास में लेफ्ट हैंड साइड बड़ा है, तो जो लेफ्ट हैंड साइड का जो सम होगा वो राइट हैंड साइड के सम से यहाँ पर बड़ा होगा, ठीक है। अब आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को, ठीक है। अब हम सबसे पहले ए बी को नोट डाउन करेंगे, है ना। ए बी को हमने नोट डाउन कर लिया। अब हमने बी एम एंड सी एम को ऐड करना है। अब हमने इन दो साइड्स को ऐड करना है, ठीक है। तो अब हमने बी एम एंड सी एम को ऐड करना है, ठीक है। अब यहां पर रह गया है सी ए, तो इसको भी नोट डाउन कर लेते हैं। यहां पर लिखेंगे सी ए, करेक्ट, एंड फिर यहां पर ग्रेटर देन का साइन है तो लिखेंगे ग्रेटर देन, यहां पर लगाएंगे साइन को। A M plus A M हो जाएगा ट्वाइस ऑफ AM, यहां पर आएगा ट्वाइस ऑफ AM, correct. अब यहां पर है ए बी, फिर प्लस, फिर है B M plus C M. देखिए B M plus C M, देखिए B M plus C M हमारा हो जाएगा बी सी, तो B M plus C M की जगह पर हम लिखेंगे बी सी, करेक्ट, इसको हम लिखेंगे बी सी। फिर यहां पर है सी ए, फिर ग्रेटर देन ये है ट्वाइस ऑफ AM से, ठीक है। तो हमारे पास में यहां पर आ गया A B plus B C plus C A is greater than twice of A M. A M क्या है, मीडियन है ना। एंड जो पूछा गया है कि क्या ये, आ, A B plus B C plus C A twice of A M से बड़ा है, तो हम लिखेंगे यस। तो ये आ जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। ये आ गया हमारे थर्ड क्वेश्चन का फाइनल आंसर।